जंगल जंगल बात चली है पता चला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के बूर किला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के बूर किला है एक परिंदा है शर्मिंदा खावो नंगा खाई से तो अंडे के अंदर खावो जंगा सोच रहा है बाहर आखिर क्यों निकला है जंगल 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 पता चला है चटी पहन के बूर किला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के बूर किला है बैक देखें तो यह तीन पागल आज क्या गुल खिलाएंगे तुम ऐसा कब तक करते रहोगे? मुझे नहीं मालूम मोगली, तुम इसे पंजा कहते हो, लेकिन मुझे तो ये लकडी का पुराना टुकडा दिखता है लकडी का टुकडा? ये तो जादू ही है, इसी लकडी के टुकडे से तो उस दिन शेर खान ने मार खाई थी सच्ची? हाँ, हाँ ठीक निशाना लगाओ हाँ, मुझे यकीन ही नहीं होता? मुझे यकीन है ठीक लग रहा है फेक कर देखू, ठीक है या नहीं? अरे वा, कमाल कर दिया मोगली यह वापस तो आ गया, लेकिन यह तो बताओ कि अब यह किस काम का? अकडू, इससे तो मैं किसी को भी माद दे सकता हूँ हम, खिलोना है तो मजीगा खिलोना, तो यह देखो देखो, वो नार्यल है न वहाँ लिला तू, फेर जाओ मेरा है, वापस दो क्यों करो, तुमने जान बुछकर मेरे उपर फेका है मैंने तुम्हें नहीं देखा, वापस दो तुम्हारा मतलब किसीने मुझे नहीं देखा अकडू और पकडूने भी नहीं है, हाँ, हाँ, नहीं देखा वापस करो ताकि दुबरा फैको मैं बुद्धु नहीं मैं नहीं लोटाने वाली लीला की बच्ची कुछ चीजे नहीं बदलती ईहीं रेख भाव लोटानेश कोई बात नहीं मौगली दुखी न हो दूसरा मिल जाएगा वो टोट ठीक है लीला को मुझे इतनी नफरत क्यों क्योंकि मैं आदमी का बच्चा हूं ये बात नहीं ये सब लीला अपने पिता के कारण ऐसा करती है उसके पिता हां बहुत पुरानी कहानी है काफी छोटे थे त एक समय आया जब लीला का दादा सरपंच पद से हटना चाहता था इसलिए नहीं कि वो बुड़ा हो चुका था वो तो स्वयम दल का नेत्रुत्व जवान पीडी को सौपना चाहता था इस पद के काबिल तो दो ही थे सरपंच का बेटा विक्रम यानि लीला का पिता और मुकाबले में जीतेगा वोई होगा हमारा अगला सरपंच यह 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 का कानूल सब समझ गए ना अब सब विक्रम हम एक दूसरे से मुकाबला करने की कोई जूरत नहीं नहीं मुझे तुम्हारे सरपंच बनने में कोई भी आपत्ती नहीं तुम जानते हो मोती इस लड़ना ही पड़ेगा यही नियम है मोती, कोई और आस्ता नहीं आ मोती तुम बच नहीं सकते मोती मोती मुत्वाबार जीत गया? मोती अज़्स जीत गया मोती चुछ गया अल्विदा बस उसी तूफान में गायब हो गया और फिर लोटा ही नहीं तो लीला ये सोच्थी है कि मेरे पीटा ने उसके पीटा को मार मार के भगा दिया गलत सोच्ती है आओ तुमारे लिए दूसरा पंजा ढूंडे चलो क्या मनुष्य के बच्चे के पंजा ये सच्छे शेर खान मैंने खुद अपने कानों से सुना है पंजे खातर ना को सकता हुआnd हुआण हुआण लुआण कि मेरे पीछे क्यों पड़े हो क्या और कोई काम नहीं वो पंजा दे दो हम तुम्हारा पीछा छोड़ देंगे नहीं दुम्गी मोगली मुझे इससे मारना चाहता था मुझे चोड भी लग सकती थी क्या पता वो फिर मुझे मारने की कोशिश करें मोगली से इतनी नफरत अगर तुम्हे हमारे पीता से कोई शिकायट है तो उनसे कहो नहीं मोगली हमारे जुन का सदिश्य नहीं हो सकता तुम कार होती हो ये फैसला करने वाली लड़ो मत बस करो लीला समझ में नहीं आता क्यों तुम हमेशा लड़ते रहते हो तुम्हारी ये सुन्दर खाल खराब हो जाएगी तुम्हारे पीता की खाल भी बहुत सुन्दर थी बिल्कुल तुम्हारे जैसी पीता जी जैसी तुम्हारे पीता की खाल की सभी प्रसंशा करते थे तुम्हें गर्व होना चाहिए कैसा गर्व सुन्दर खाल के होने पर भी वो सरपंच तो न बन सके तुम ठीक कहती हो तुम्हारे पिता विक्रम मुकाबले में मेरे पती से हार गए लेकिन विक्रम तो खुद सरपंच पत के लिए मुकाबला करना चाहता था हारने के बाउजूद भी वह सदसे बनकर यहां रह सकता था नियम के मुताबिक मुकाबला ज़रूरी था इसमें हारने या हराने वाले का क्या दोश लेकिन वो चला गया विक्रम को तो सरपंच पत से कम कुछ भी मन्जूर नहीं था लीला सब उसे याद करते हैं रुको लीला ये लो इसे वापस कर दो तुम मुगली को मा जो कुछ भी मोती और विक्रम के बीच हुआ उसे भूल जाओ और अब मुगली से दोस्ती कर लो क्या तुमने नए पंजय की तलाश छोड़ दी सही डाल डुनना इतना आसा नहीं है वगीरा तो फिर लीला से पुराना पंजय ही वापिस मांग लो वो तो उसके टुकड़े टुकड़े करके खा गई होगी तो करते रहो नए की तलाश मैं नहीं ढूनना चाहता क्या कहा नए पंजय ढूनने के लिए तो तुमने मुझे यहां बुलाया था मैं क्या यहां जख मारने के लिए आया हूं मोगली क्यों आये हो मैंने तो तुम्हें यहां नहीं बुलाया था बगीरा तो तुम्हें मेरी जरूरत नहीं अलविदा फूटो पया यहां कि यह किसरी काम का नहीं काश, पिता जी आजिया मेरी मदद के लिए हो थी मोगली, चुपचाप खड़े रहो, बिल्कुल सांस रोक कर देखो थमाल कर दिया मचली पकड़ने के लिए मनुष्यक लंबी अजीब चड़ी का इस्तेमाल करते हैं वे अपने हातों से वो मचली नहीं पकड़ सकते मुझे मालूम है, मैंने देखा है, लेकिन मोगली को मैं अपने बच्चे की तरह पालूँगा मैं ठीक हूँ बहुत मुश्किल है आदमी के बच्चे को पालना हाँ, शायद मोती, इतनी मुश्किल से सरपंच बनने के बाद भी तुम्हारा बरताव कितना अच्छा है तुम सबसे बहुत अलग हो मालूम है, मैं बड़ोजय सवेवाहर क्यों नहीं करता पहले सरपंच मुझसे बड़े हैं और जब विखर्म वापिस आजाएगा, तो वो सरपंच बनेगा मौगली, मचली पकड़ने से पहले ये सीखो कि वो तैरती कैसे है जब उसके तैरने का तरीका सीख जाओगे, तब उसे पकड़ भी लोगे मनुष को सिखाना इतना आसान नहीं, बहुत मेहनत करनी पड़ती है पर तुम तो मौगली को बड़ी आसानी से सिखा देते हो वो, बहुत पहले मैंने एक आदमी को देखा था, जो अपने बच्चे को नदी में तैरना सिखा रहा था पिता जी, पिता जी देखे मैंने क्या पकड़ा कोई बात नहीं, मैं दूसरी पकड़ लूँगा बगीरा, क्या तुम मोगली को शिकार करना सिखाओगे? मजाग कर रहे हो, मैं सिखाओ और इस बच्चे को मजाग नहीं कर रहा, अगर कल मुझे कुछ हो जाए तो सब यही सोचते हैं कि मैं अजीव हूँ, और कभी-कभी मनुष्य की तरह वरताव करता हूँ इसलिए तो तुम से कह रहा हूँ सही है, नन्हसा बच्चा था वो जबसे मैंने उसे पाला मैंने बहुत कोशिश की उसे भेडिया बनाने की पर वो तो मनुष्य की तरह सोचता है ठीक कहते हूँ सोचता हूँ कि मोगली को तुम अच्छी तरह सिखा पाओगे क्योंकि कभी मनुष्यों ने तुम्हें पाला था मोती, जन्दियो वहाँ तुम्हारी जरूरत है है क्या हुआ क्या बात है देखो तो मोती, अब हम यहाँ नहीं रूख सकते यह जगा बच्चों के लिए बहुत खतरनाक है तो, क्या किया जाए अब सरपंच तुम हो, निरने भी तुम लो ठीक है मैं ही निरने लेता हूँ सरपंच के नाते में हुक्म देता हूँ तुम सब को किसी सुरक्षित स्थान पर पहुचाओगे अलेकिन देखो तुम इस जंगल का चपपा चपपा जानते हो जल्दी करो इस समय तुम्हारे आनभव और कोशल के हमें बहुत जरूरत है अब जाओ सब लोग इनके पीछे पीछे जाएं मुझे मालू मैं भेडिये इसी रास्ते से आएंगे अब वो मेरा शिकार बनेगा चलो हमें जल्द से जल्द नदी किनारे पहुंचना होगा क्या चाहिए तुम्हें मोती मुझे वो बच्चा चाहिए मैं कहता हूं मुझे वो दे दो नहीं शेरखान जंगल में आग लगी है कनून है हमें एक दुसरे की रक्षा करनी चाहिए मुझे कानून की परवाने में कानून खुद बनाता हूं मैं कहता हूं कि मुझे वो बच्चा देता नहीं ये मेरी लड़ाई है तुम जल्दी से बच्चों को सुरक्षि जगे ले जाओ अब सुनो जंगने तुम करोगे तुका जी नहीं भाब जाओ वो बच्च नहीं सकते मोगली को यहां से ले जाओ ओ फिताजी रही आओ मेरे साथ तुम्हें वापस ले जाना खत्रे से खाली नहीं तुम नहीं जा सकते मैं मोटी के आदेश का अनादर नहीं कर सकता समझने की कोशिश करो तुम उसकी मदद नहीं कर सकते एै यह एकारिए हिर कान? नहीं, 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 पिता जीं, नहीं शेर खान? बगीरा? शेलना नहीं, उसे मालूम ना पड़े के हम यहाँ है तुम अभी बहुत छोटे हो नादान हो, उससे मुकाबला करने के लायक नहीं शेर खान का सामना नहीं कर सकोगे तुम तो कब कर सकूँगा बगीरा? मैं बताऊंगा, नहीं तो मोती की सारी मेनत बेकार हो जाएगी तुम्हारी जिम्मेदारी मुझ पर है अकल से काम लो जैसा कहूं वैसा करो मोगली मोगली वो अब गया, चलो तुम्हारा पंजा ढूनते हैं हाँ बगीरा हाँ, चलो, मोती को वादा दिया थो तुम्हारी देख भालका ओ बगीरा इराव्या क्यों बदल दिया लीला, क्या, मैं समझी नहीं मैं तो सिर्फ इतना जानती हूं कि मोगली को हम सब की मदद की जरूरत है बगीरा, मेरे बेटे मोगली को बहुत प्यार से पालना जंगल जंगल बात चली है पता चला है जंगल जंगल पता चला है एक परिंदा है शर्मिंदा था हो जंगल इससे तो अंडे के अंदर था हो जंगल सोच रहा है बाहा न फिर क्यों निकला है जंगल जंगल पता चला है जंगल जंगल पता चला है झाल